नमस्कार, BYJU'S IAS Hindi में आप सभी का स्वागत है और आज हम 28 सितंबर के द हिंदू समाचार पत्र में आए कुछ महत्वपूर्ण समाचारों का विश्लेषण करने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का समाचार विश्लेषण। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि आज के इस सत्र में हम किन-किन विषयों पर चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहले क्वाड को आधार बना करके एक एडिटोरियल लिखा गया है, हम उस पर चर्चा करेंगे। चक्रवाती तूफानों से होने वाले नुकसान को हम कैसे कम कर सकते हैं, उसको लेकर के एक एडिटोरियल आया है, हम उसकी भी चर्चा करने वाले हैं। संयुक्त राष्ट्र महासभा में जो हमारे प्रधानमंत्री का भाषण हुआ है उसके क्या मायने हैं, उस पर एक एडिटोरियल आया है, हम उस पर चर्चा करने वाले हैं। और पीएम-कुसुम योजना को आधार बना करके एक एडिटोरियल लिखा गया है, हम उस पर भी चर्चा करेंगे। और सबसे अंतिम में आज के विषयों पर आधारित मुख्य परीक्षा के अभ्यास प्रश्नों पर भी हम चर्चा करने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज के इस सत्र को। आज के पेपर के पेज नंबर 6 पर एक एडिटोरियल आया जिसका शीर्षक है the Quad could end up running out of steam और ये topic GS paper 2 international relation से जुड़ा हुआ है। इस एडिटोरियल में लेखक के द्वारा एक बहुत ही महत्वपूर्ण मुद्दा उठाने का प्रयास किया गया है। यहाँ पर जो ऑक्स समझौता हुआ है ऑस्ट्रेलिया, यूके और यूएस के बीच में, उसको आधार बना करके यह कहने का प्रयास किया गया है कि कहीं यह समझौता क्वाड के भविष्य पर प्रश्न चिन्ह तो नहीं लगाता। यहाँ पर यह कहा गया है कि क्वाड बहुत ही कम वास्तविक काम के साथ सिर्फ एक टॉक शॉप बन करके ना रह जाए, इसका खतरा उस पर मंडरा रहा है जब से ऑस्ट्रेलिया, यूके और यूएस के बीच में ऑक्स समझौता हुआ है। इसी एडिटोरियल में सबसे पहले ये समझाने का प्रयास किया गया है कि आखिर ये जो ऑक्स समझौता है वह कैसे क्वाड का मदद भी कर सकता है, और जिसको समझाने के लिए यहाँ पर तीन पॉइंट दिए गए हैं। यहाँ पर जो सबसे पहला पॉइंट है उसमें यह कहा जा रहा है कि ये जो ऑक्स समझौता हुआ है उसके द्वारा अमेरिका अपने सहयोगियों को यह संदेश देना चाहता है कि वह अभी भी उनके हितों की रक्षा करने में सक्षम है, खास करके इंडो पैसिफिक में। आप सभी जानते हैं कि अफगानिस्तान से निकलने के बाद से ही अमेरिका पर यह दबाव बढ़ गया था कि वह कुछ ना कुछ ऐसा करे जिससे कि उसके सहयोगियों में उसको लेकर के जो आशंकाएं हैं वह दूर हो जाएं, और उसी को देखते हुए यहाँ पर यूएस के द्वारा ऑस्ट्रेलिया के साथ ये साझेदारी किया गया है। यहाँ पर जो दूसरा पॉइंट है उसमें यह कहा गया है कि अमेरिका के द्वारा जो परमाणु पनडुब्बी देने की बात कही गई है ऑस्ट्रेलिया को, उसके कारण ऑस्ट्रेलिया खुल करके चीन का सामना कर पाएगा और परमाणु पनडुब्बी मिलने के बाद ऑस्ट्रेलिया के मन में जो हिचकिचाहट थी वो भी यहाँ पर दूर हो जाएगा। यहाँ पर जो तीसरा पॉइंट है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है, जिसमें यह कहा गया है कि कहीं ना कहीं ये जो ऑक्स समझौता हुआ है वह क्वाड के घोषित उद्देश्य को पूरा करने में भी मदद कर सकता है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि क्वाड इंडो पैसिफिक को मुक्त, खुला और समावेशी बनाने के ऊपर जोर देता है और यहाँ पर जो ऑस्ट्रेलिया, यूके और यूएस के बीच में साझेदारी हुई है वह कहीं ना कहीं इंडो पैसिफिक को मुक्त, खुला और समावेशी बनाने के तरफ ही ध्यान देता है। तो यहाँ पर ये तीन बातें कहकर ये समझाने का प्रयास किया गया है कि किस तरीके से ये जो ऑक्स समझौता हुआ है वह क्वाड के उद्देश्य को पूरा करने में उसका हेल्प भी कर सकता है। लेकिन यहाँ पर इसी के साथ साथ ये बात भी कहा गया है कि ये जो ऑक्स समझौता है वह कहीं ना कहीं क्वाड के रोल को पीछे करता है, क्योंकि क्वाड का जो उद्देश्य है वह पूरी तरीके से स्पष्ट नहीं है, जिसके परिणाम स्वरूप क्वाड के एजेंडे में बहुत सारे आइटम हैं। ना तो क्वाड का कोई सचिवालय है और ना ही शंघाई सहयोग संगठन की तरह उसका कोई चार्टर है और ना ही ऑक्स की तरह गतिविधियों को लेकर के एक स्पष्ट समूह है। आप सभी जानते हैं कि ऑस्ट्रेलिया, यूके और यूएस के बीच में एक मिलिट्री साझेदारी यहां पर हुई है, लेकिन क्वाड के देश अभी तक क्वाड को एक मिलिट्री संगठन के रूप में मान्यता नहीं दिए हैं, जिसको कि लेकर के यहाँ पर क्वाड के भविष्य को लेकर के चिंताएं जाहिर की गई हैं। यहाँ पर यह भी कहा गया है कि ये जो पहली बैठक हुई है क्वाड के देशों की, वहां पर जो अंतिम रिपोर्ट आया वहां पर नॉर्थ कोरिया और म्यांमार का जिक्र है, लेकिन वहां पर चीन का जिक्र नहीं है। उसी तरीके से क्वाड के देशों के द्वारा क्वाड प्लस को लेकर के भी कोई चर्चा नहीं किया गया। आप सभी जानते हैं कि क्वाड में बहुत सारे देशों के द्वारा भी दिलचस्पी दिखाया गया है, जिसे हम क्वाड प्लस के नाम से जानते हैं। लेकिन यहाँ पर जो पहली मीटिंग हुई है क्वाड के देशों के बीच में, वहां पर क्वाड प्लस को लेकर के बहुत ज्यादा चर्चा दिखाई देने को नहीं मिला। और इसी को आधार बना करके ये कहा जा रहा है कि चूंकि क्वाड का जो उद्देश्य है वो बहुत ज्यादा स्पष्ट नहीं है, तो कहीं ना कहीं क्वाड जो है सिर्फ एक बातचीत करने का मंच बनकर के ना रह जाए और ये जो ऑक्स समझौता है वह क्वाड की जगह ले सकता है, क्योंकि इसका उद्देश्य बिल्कुल साफ है। यहाँ पर भारत के हिचकिचाहट को लेकर के भी चर्चा किया गया है। यहाँ पर कहा गया है कि जिस तरीके से भारत के द्वारा ऑक्स और क्वाड के बीच में कोई संबंध नहीं है ऐसा बयान दिया गया, वह ठीक नहीं है। जिस तरीके से भारत के द्वारा पहले यह कहा गया था कि मालाबार नौसैनिक अभ्यास और क्वाड के बीच में कोई संबंध नहीं है, इसी तरीके का बयान जो है ऑक्स को लेकर के भी भारत के द्वारा दिया गया है। आप सभी जानते हैं कि ऑक्स में ऑस्ट्रेलिया, यूके और यूएस हैं, यानी कि क्वाड के जो दो बड़े देश हैं ऑस्ट्रेलिया और यूएस, वह इसके सदस्य हैं।
उसी तरीके से मालाबार नौसैनिक अभ्यास में भी क्वाड के देश ही भाग लेते हैं, लेकिन भारत के द्वारा हमेशा ही इन दोनों को अलग करके दिखाया गया है। और इसी को लेकर के यहाँ पे चर्चा किया गया है कि भारत का ऑक्स और क्वाड को लेकर के जो बयान है वह कहीं ना कहीं क्वाड के उद्देश्य की गंभीरता को लेकर के सवाल पैदा करता है। इस एडिटोरियल में भारत के हिचकिचाहट के स्रोत की भी चर्चा की गई है और यहाँ पर दो पॉइंट की चर्चा किया गया है। यहाँ पर कहा गया है कि सैनिक गठबंधन को लेकर के भारत पहले से ही अपनी अनिच्छा जाहिर करता आया है। आप सभी जानते हैं कि भारत हमेशा से किसी भी सैन्य गठबंधन का हिस्सा नहीं रहा है और पारंपरिक तौर पर भारत ये नहीं चाहता कि वह अपनी रणनीतिक स्वायत्तता यहाँ पर खो दे और इसीलिए भारत किसी भी सैन्य गठबंधन का हिस्सा नहीं बनता। और यहाँ पर जो दूसरा कारण है वो ये कहा गया है कि भारत चीन की प्रतिक्रियाओं को लेकर के भी काफी सावधान है और इसलिए भारत के द्वारा कभी भी क्वाड को एक सैन्य आधार देने का प्रयास नहीं किया गया। जिस तरीके से जो ऑक्स समझौता है वह पूरी तरीके से सैन्य आधारित एक समझौता है, एक गठबंधन है, लेकिन यहाँ पर हम कभी भी ये नहीं सुनेंगे कि क्वाड जो है एक सैन्य आधारित गठबंधन है। यहाँ पर हमेशा से क्वाड को एक ऐसा गठबंधन बताने का प्रयास किया गया है जो कि इस क्षेत्र के विकास के लिए काम करेगा। और यहाँ पर कहीं ना कहीं भारत के मन में ये चिंता है कि अगर भारत इस तरह के गठबंधनों का हिस्सा बनता है तो चीन यहाँ पर भारत के खिलाफ कुछ कार्रवाई कर सकता है, इसके कारण भारत सैन्य गठबंधनों का हिस्सा नहीं बनता। तो इस तरह की यहाँ पर बातें रखने का प्रयास किया गया है और यहाँ पर यह समझाने का प्रयास किया गया कि अगर क्वाड अपने उद्देश्यों को साफ नहीं करता तो जो ऑक्स जैसे गठबंधन है वह क्वाड को ओवरटेक कर लेंगे, क्योंकि इनका उद्देश्य साफ है। यहाँ पर सबसे अंतिम में यह समझाने का प्रयास किया गया है कि भारत को अपनी जो पारंपरिक सोच है कि वह किसी भी सैनिक गठबंधन का हिस्सा नहीं बनेगा, इसको छोड़ना चाहिए। जिस तरीके से ऑस्ट्रेलिया ने इस सोच को छोड़ करके यूके और यूएस के साथ हाथ मिला लिया है, उसी तरीके से भारत को ज्यादा एग्रेसिव होते हुए एशिया प्रशांत क्षेत्र में किसी न किसी सैन्य गठबंधन का हिस्सा बनना चाहिए। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट एडिटोरियल है, कुछ नई बातें यहाँ पर उठाने का प्रयास किया गया है जिसको कि आप लोग ध्यान से पढ़ लेंगे। आइए अब एक और एडिटोरियल की हम यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं। आज के पेपर के पेज नंबर 6 पर एक एडिटोरियल आया जिसका शीर्षक है हाई वाटर, और ये topic GS paper 3 disaster management से जुड़ा हुआ है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि भारत में चक्रवाती तूफानों के आने का जो सिलसिला है वो बढ़ गया है और उसी को लेकर के इस एडिटोरियल में ये चर्चा किया गया है कि किस तरीके से भारत चक्रवाती तूफानों के कारण जो नुकसान होते हैं उसको कम करने के लिए क्या-क्या काम कर सकता है। यहाँ पर कहा गया है कि भारत को चक्रवाती तूफानों के परिणामों के प्रबंधन के लिए एक सामाजिक सुरक्षा जाल बनाना चाहिए जिससे कि यहाँ पर जो नुकसान होते हैं उससे लोगों को बचाया जा सके। यहाँ पर यह बताया गया है कि जिस तरीके से चक्रवात गुलाब जो कि सितंबर के महीने में आया है, वह एक दुर्लभ घटना है, जिसके कारण तटीय आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और अन्य क्षेत्रों पर इसका असर देखने को मिल रहा है। यहाँ पर यह समझाने का प्रयास किया गया है कि सितंबर में चक्रवात आने का जो घटना है वो काफी दुर्लभ है और यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि भारत में द्विवार्षिक चक्रवात का मौसम होता है, यानी कि मार्च से मई के बीच में चक्रवात आते हैं या फिर अक्टूबर से दिसंबर के बीच में चक्रवात भारत में आते हैं। लेकिन काफी दुर्लभ अवसरों पर ही जून और सितंबर के महीने में चक्रवात आते हैं और यहाँ पर जो चक्रवात गुलाब है वह सितंबर महीने में आया है, जो कहीं ना कहीं ये दर्शाता है कि क्लाइमेट चेंज का असर यहाँ पर देखने को मिल रहा है और इसके कारण भारत में आगे भी इस तरह के चक्रवात आते रहेंगे और उसको देखते हुए भारत को अपने आपदा प्रबंधन को और मजबूत करने की जरूरत है। यहाँ पर यह बताने का प्रयास किया गया है कि जून से सितंबर के मानसून के मौसम के दौरान चक्रवात कम आते हैं, क्योंकि मजबूत मानसून धाराओं के कारण साइक्लोन बनने की जो स्थिति है यहाँ पर अनुकूल नहीं रहती। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 1950 से लेकर के 2018 के बीच में जून और सितंबर के महीने में जो है सिर्फ 18 साइक्लोन ही आए हैं और पिछली बार सितंबर के महीने में जो साइक्लोन भारत में आया था वह 2018 में आया था। तो यहाँ पर यह समझाने का प्रयास किया गया है कि सितंबर के महीने में चक्रवात आने का जो संभावना है वो काफी कम होता है, लेकिन यहाँ पर अब देखने को मिल रहा है कि जो जलवायु परिवर्तन हुआ है उसके कारण अब सितंबर के महीने में भी गुलाब जैसे साइक्लोन देखने को हमें मिल सकते हैं। जैसा कि मैंने कहा कि जलवायु परिवर्तन का असर चक्रवातों पर साफ-साफ दिखता है और पिछले कुछ सालों में भारत में लगातार चक्रवात आ रहे हैं, जिनके कारण भारी जान और माल का नुकसान होता है। लेकिन यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी दी गई है जिसको आपको ध्यान में रखना है। यहाँ पर कहा गया है कि अरब सागर और बंगाल की खाड़ी में दुनिया भर में होने वाली उष्णकटिबंधीय तूफानों की घटनाओं का केवल 7% ही होता है। यानी कि जितनी भी चक्रवाती तूफान दुनिया भर में आते हैं उसका सिर्फ 7% ही अरब सागर और बंगाल की खाड़ी में आता है, जो कि काफी कम है। लेकिन घनी आबादी होने के कारण उसका जो प्रभाव है यहाँ पर बहुत ही ज्यादा महसूस किया जाता है। उसके साथ साथ यहाँ पर यह भी कहा गया है कि भारत के जो शहर हैं, कस्बे हैं, वे भारी मात्रा में वर्षा के जल को अवशोषित करने में पूरी तरीके से नाकामयाब हैं, जिसके कारण जब भी साइक्लोन आता है तो आप देखेंगे कि बड़े-बड़े शहरों में भी जल भराव आपको देखने को मिलेगा, जिससे जान और माल का काफी नुकसान होता है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि 2019 के बाद से अब तक भारत में आठ बार चक्रवाती तूफान आ चुके हैं और जिसके कारण लोगों को काफी नुकसान यहाँ पर उठाना पड़ रहा है। और ये जो चक्रवात आने का सिलसिला है वो अभी थमने वाला नहीं है, क्योंकि जलवायु परिवर्तन के कारण भारत में चक्रवातों के आने का सिलसिला यहाँ पर कम नहीं होगा। और इसी को आधार बनाकर के यहाँ पर कहा जा रहा है कि केंद्र को और राज्य सरकारों को हर साल होने वाले नुकसान को रोकने के लिए कुछ ना कुछ आवश्यक कदम उठाने पड़ेंगे। और यहाँ पर कहा जा रहा है कि आपदा प्रतिक्रिया से परे जाकर के वित्तीय सुरक्षा के लिए संस्थागत ढांचे और बीमा प्रणालियों को यहाँ पर स्थापित करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर साफ-साफ कहा गया है कि जिस तरीके से जलवायु परिवर्तन का असर इन चक्रवातों पर पड़ा है और इनके आने का सिलसिला बहुत ही तेज हो चुका है, उसको देखते हुए भारत को नुकसान उठाने वाले लोगों के वित्तीय सुरक्षा और उनकी बीमा को लेकर के भी बहुत सारे काम करने चाहिए और इन्हीं सभी बातों की यहाँ पे चर्चा किया गया है। तो एक बहुत ही महत्वपूर्ण मुद्दा यहाँ पर उठाया गया है कि भारत को चक्रवाती तूफानों के परिणामों के प्रबंधन के लिए एक सामाजिक सुरक्षा जाल बनाना चाहिए, क्योंकि ये चक्रवात हर साल भारत में आते हैं, आएंगे और उनके आने का जो सिलसिला है वह धीरे-धीरे बढ़ता ही जा रहा है। आइए एक और एडिटोरियल की हम यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं। आज के पेपर के पेज नंबर सिक्स पर एक एडिटोरियल आया जिसका शीर्षक है वर्ड्स एंड डीड्स और ये topic GS paper two international relation से जुड़ा हुआ है। जैसा कि आप सभी जानते होंगे कि भारत के प्रधानमंत्री के द्वारा संयुक्त राष्ट्र महासभा को लगातार तीसरी बार संबोधित किया गया और यह संयुक्त राष्ट्र महासभा में उनका चौथा भाषण था। और यहाँ पर प्रधानमंत्री के द्वारा भारत के द्वारा जो प्रयास किए जा रहे हैं अपने देश को आगे बढ़ाने के लिए, उसको लेकर के चर्चा किया गया। यहाँ पर चूंकि भारत की आबादी बहुत ही ज्यादा है, इसीलिए प्रधानमंत्री के द्वारा ये कहा गया कि जब भारत विकास करेगा तभी दुनिया का विकास होगा। इस तरह की बातें यहाँ पर कही गई। भारत के प्रधानमंत्री के द्वारा भारत में जिस तरीके से फार्मास्यूटिकल में, वैक्सीन बनाने में पूरी दुनिया के देशों का मदद किया गया है, उसकी चर्चा किया गया है। भारत में जिस तरीके से अक्षय ऊर्जा को बढ़ावा देने का प्रयास किया जा रहा है, उसका उन्होंने यहाँ पर जिक्र किया। उनके द्वारा भारत में गरीबी उन्मूलन को लेकर के जो प्रयास किए जा रहे हैं उसका उन्होंने जिक्र किया। और इसी तरीके से उनके द्वारा अफगानिस्तान में जो घटनाएं हुई हैं उसका भी जिक्र करते हुए उनके द्वारा ये कहा गया कि जो भी देश आतंकवाद को एक राजनीतिक उपकरण की तरह इस्तेमाल करते हैं, आतंकवाद से उन देशों को भी खतरा है। जाहिर तौर पर यहाँ पर जो निशाना था वो पाकिस्तान था। उसी तरीके से चीन का नाम लिए बिना ही उन्होंने समुद्री क्षेत्र को विस्तार और बहिष्कार की दौड़ से बचाने का भी आह्वान किया। और यहाँ पर उन्होंने ये भी कहा कि कोरोना वायरस की उत्पत्ति कैसे हुई है, इसकी भी जांच यहां पर होनी चाहिए। जाहिर तौर पर यहां पर चीन की ओर इशारा था। यहां पर प्रधानमंत्री के द्वारा संयुक्त राष्ट्र में जो सुधार हो रहे हैं उसकी प्रक्रिया को तेज करने के ऊपर भी आग्रह किया गया और उनके द्वारा ये कहा गया कि संयुक्त राष्ट्र का जो विश्वसनीयता है उसको बहाल करने का एकमात्र तरीका ये है कि संयुक्त राष्ट्र में जो सुधार शुरू किए गए हैं उसे तेजी से पूरा किया जाए। तो यहाँ पर इन सभी बातों की यहाँ पे चर्चा की गई है, लेकिन इस एडिटोरियल का जो लास्ट भाग है वो काफी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। यहाँ पर यह कहा गया है कि भले ही प्रधानमंत्री के द्वारा संयुक्त राष्ट्र महासभा में भारत के तरक्की को लेकर के बातें कही गई, आतंकवाद को लेकर के बातें कही गई, लेकिन जब उनकी मुलाकात अमेरिका के राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति से हुआ तो यहाँ पर उन दोनों के द्वारा उन्हें भारत में लोकतांत्रिक प्रक्रियाओं को और मजबूत करने की आवश्यकता पर बल देने को कहा। और इसी के साथ साथ इस एडिटोरियल में यह भी कहा गया है कि जब प्रधानमंत्री के द्वारा संयुक्त राष्ट्र को संबोधित किया जा रहा था तो उसी समय बाहर बहुत सारे प्रदर्शनकारियों के द्वारा भारत में जिस तरीके से गैर सरकारी संगठनों पर, किसानों पर और नागरिकता कानून को लेकर के जो आंदोलन हो रहे हैं उसके खिलाफ जो कार्रवाई की गई है उसको लेकर के आलोचना किया गया। भारत में बढ़ रहे भीड़ हिंसा की घटनाओं को लेकर के भी यहाँ पर उनकी आलोचना की गई और इसी को मुद्दा बना करके इस एडिटोरियल में कहा गया है कि प्रधानमंत्री के द्वारा जो बातें कही गई हैं लोकतंत्र को लेकर के या भारत की प्रगति को लेकर के, उसे दुनिया जो है भारत में जमीनी स्तर पर कितना बदलाव हो रहा है उससे समझेगी, उससे पहचानेगी, ना कि सिर्फ भाषण देने से ही भारत में जो है लोकतंत्र मजबूत हो पाएगा। तो एक बहुत ही महत्वपूर्ण यहाँ पर मुद्दा उठाया गया है। यहाँ पर कहा गया है कि अगर हम अपने देश के अंदर लोकतांत्रिक मूल्यों का सम्मान करेंगे, उसे बढ़ावा देंगे, तभी जाकर के पूरी दुनिया को भारत के द्वारा जो लोकतंत्र को लेकर के बातें कही जाती हैं उस पर विश्वास होगा, भारत की प्रगति को लेकर के जो बातें कही जाती हैं उस पर विश्वास होगा। तो एक इंपॉर्टेंट मुद्दा यहाँ पर उठाया गया है, इसको भी आप लोग ध्यान से पढ़ लेंगे। आइए एक और एडिटोरियल की हम यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं। आज के पेपर के पेज नंबर सेवन पर एक एडिटोरियल आया जो कि पीएम-कुसुम योजना से जुड़ा हुआ है और ये टॉपिक जीएस पेपर थ्री इकोनॉमी से जुड़ा हुआ है। और यहाँ पर पीएम-कुसुम योजना को लेकर के चर्चा किया गया है कि किस तरीके से यह योजना आगे बढ़ाई जा सकती है, इसमें क्या कमियां हैं और इन कमियों को हम कैसे ठीक कर सकते हैं। आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है कि 2019 में केंद्र सरकार के द्वारा पीएम-कुसुम योजना को किसानों के बीच सौर ऊर्जा के उपयोग को बढ़ावा देने के उद्देश्य से शुरू किया गया था। यहाँ पर आप सभी को ध्यान रखना है कुसुम का यहाँ पर अर्थ क्या होता है। कुसुम का यहाँ पर मतलब होता है किसान ऊर्जा सुरक्षा एवं उत्थान महाअभियान। पीएम-कुसुम योजना के तहत किसानों को सब्सिडी पर सोलर पैनल मिलते हैं।
जिससे वे बिजली बना सकते हैं और अपनी जरूरत की बिजली का इस्तेमाल करने के बाद वे बाकी बची हुई बिजली को सरकार को बेच सकते हैं, जिससे कि उन्हें अतिरिक्त आमदनी हो सकती है। तो एक अच्छी सोच के साथ इस योजना को शुरू किया गया था और इस योजना के तहत 20 लाख किसानों को सोलर पंप लगाने में मदद की जानी थी और यहाँ पर 15 लाख किसानों को ग्रिड से जुड़े सोलर पंप लगाने के लिए धन मुहैया कराया जाना था। लेकिन कोविड नाइन्टीन के कारण यहाँ पर जो प्रगति है वो काफी धीमी हुआ है और इसी को लेकर के यहाँ पे चर्चा किया गया है। यहाँ पर कहा गया है कि इस परियोजना के तीन मॉडल हैं। पहला है ऑफ ग्रिड सौर पंप, दूसरा है सौरकृत कृषि फीडर यानी कि सोलराइज एग्रीकल्चर फीडर और तीसरा है ग्रिड से जुड़े पंप। और यहाँ पर ऑफ ग्रिड पंप लगाना जो सबसे लोकप्रिय रहा है किसानों के बीच में। अगर हम इसकी बात करें तो यहाँ पर अभी तक 2,80,000 ऐसे सिस्टम जो है किसानों को दिए गए हैं, लगाए गए हैं, जबकि इस योजना के तहत 2022 तक 2 मिलियन यानी कि 20 लाख से ज्यादा ऐसे सिस्टम को लगाना था। और अगर देखा जाए तो यहाँ पर यह लक्ष्य से काफी कम है, यानी कि यहाँ पर जो सबसे लोकप्रिय है वो है ऑफ ग्रिड पंप लगाना। इसके अलावा जो दो अन्य मॉडल हैं यानी कि सौरकृत कृषि फीडर या फिर जो तीसरा मॉडल है ग्रिड से जुड़े पंप, यहाँ पर इनकी प्रगति काफी खराब है क्योंकि यहाँ पर इन मॉडल में नियामक, वित्तीय, परिचालन और तकनीकी चुनौतियां बहुत ही ज्यादा हैं। और इसी को देखते हुए यहाँ पर इस एडिटोरियल में यह बताने का प्रयास किया गया है कि अगर सरकार के द्वारा कुछ कदम उठाए जाते हैं तो पीएम-कुसुम योजना के कार्यान्वयन में जो चुनौतियां हैं उसे कम किया जा सकता है। और यहाँ पर जो पहली बात कही जा रही है वह है योजना की समय सीमा को बढ़ाया जाना। जिस तरीके से कोविड नाइन्टीन के कारण इस योजना को लागू करने में दिक्कतें बढ़ी हैं, उसको देखते हुए कहा जा रहा है कि इस योजना की समय सीमा बढ़ा देनी चाहिए। बहुत सारे किसानों को इस योजना के बारे में पता भी नहीं है। जो छोटे किसान हैं उनको यहाँ पर जो फायदा है वो काफी कम मिला है और इसको देखते हुए योजना की समय सीमा बढ़ाई जानी चाहिए। यहाँ पर जो दूसरा बात कहा गया है उसमें कहा गया है कि वितरित सौर संयंत्रों के लिए समान अवसर प्रदान करना। जैसा कि मैंने आपको कहा कि यहाँ पर इस योजना के तहत कहा गया था कि किसान जो कि सौर पैनल के द्वारा बिजली उत्पन्न करेंगे उसका इस्तेमाल सिंचाई में कर सकते हैं और अगर उनके पास अतिरिक्त बिजली बचती है तो वे डिस्कॉम को यानी कि राज्य की जो बिजली वितरण कंपनियां हैं उसको ये बेच सकें और उससे जो है उन्हें अतिरिक्त आमदनी हो सकता है। यहाँ पर इसको लेकर के काफी कंफ्यूजन है। डिस्कॉम के द्वारा अभी तक अतिरिक्त बिजली के खरीद को लेकर के कोई भी प्रयास नहीं किया गया है और यहाँ पर अगर हम इसे ठीक कर लेते हैं तो किसान जो है इस योजना की तरफ ज्यादा आकर्षित होंगे क्योंकि बची हुई बिजली वो डिस्कॉम को बेचेंगे जिससे कि उनकी आमदनी होगी और इसको देखते हुए बहुत सारे किसान जो है पीएम-कुसुम योजना से जुड़ना चाहेंगे। उसी तरीके से यहाँ पर कहा गया है कि अंतर विभागीय समन्वय को और सुव्यवस्थित करना होगा। जिस तरीके से यहाँ पर कहा गया है कि किसान जो है अपनी खेती वाली भूमि के ऊपर जो है सौर ऊर्जा के पैनल लगा सकते हैं, तो यहाँ पर गैर कृषि उद्देश्य के लिए कृषि भूमि को पट्टे पर देने या परिवर्तित करने में जो देरी होती है उसको कम करने में मदद मिलेगा अगर अंतर विभागीय समन्वय बढ़ा दिया जाता है तो। यहाँ पर जो चौथा महत्वपूर्ण बात यह कहा गया है कि किसानों के वित्त पोषण के लिए अभिनय संसाधनों का समर्थन करना। जैसा कि इस योजना में कहा गया है कि अगर कोई किसान इन सोलर पैनल को लगाना चाहता है तो उसे जो है इस योजना का जो है जितनी भी लागत लगेगी उसका 30 से 40% भुगतान करना पड़ेगा। और यहाँ पर अगर इसको देखा जाए तो यहाँ पर राशि बहुत ही ज्यादा हो जाता है, जिसके कारण छोटे किसान जो है इस योजना से जुड़ नहीं पा रहे हैं। इसके अलावा यहाँ पर यह भी कहा जा रहा है कि अगर कोई किसान जो है इस भुगतान को करने के लिए लोन लेना चाहता है बैंकों से, तो यहाँ पर सरकार को उसकी मदद करनी चाहिए जिससे कि वह लोन लेकर के भी यह जो अग्रिम लागत है उसका पैसा दे पाए। तो कुछ ऐसे कदम यहाँ पर उठाने की बात कही गई है जिसके कारण जो है पीएम-कुसुम योजना जो है और तेजी से लागू हो सकता है हमारे देश में, क्योंकि इसके फायदे बहुत ही ज्यादा हैं। एक तो यहाँ पर सौर ऊर्जा से जो बिजली उत्पादन हो रहा है उसके कारण प्रदूषण में कमी आएगा, और दूसरा किसानों का जो आमदनी है वो भी यहाँ पर बढ़ाया जा सकता है। लेकिन इस योजना की कुछ कमियों के कारण यह योजना का जो विस्तार है किसानों के बीच में वो सही तरीके से नहीं हो पाया, और अगर सरकार सुझाए गए कदमों पर यहाँ पर ध्यान देती है तो इस योजना को और तेजी से लागू किया जा सकता है। आइए अब आज के विषयों पर आधारित मुख्य परीक्षा के अभ्यास प्रश्नों पर चर्चा कर लेते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन है, क्वाड के एजेंडे में बहुत अधिक आइटम है और ऑक्स की घोषणा के साथ टॉक शॉप बनने की खतरे का सामना करना पड़ रहा है। इस कथन का समालोचनात्मक विश्लेषण कीजिए। तो जैसा कि हमने देखा पहले एडिटोरियल में कि जिस तरीके से ऑस्ट्रेलिया, यूके और यूएस के द्वारा ऑक्स समझौता किया गया, एक गठबंधन किया गया, उसके कारण क्वाड का जो भविष्य है वह खतरे में पड़ गया है। और जिस तरीके से क्वाड का जो एजेंडा है वह क्लियर नहीं है और उसके कारण क्वाड के देशों के बीच में बहुत सारे आइटम को लेकर के चर्चा हो रही है और उसी के कारण यहाँ पर कयास लगाया जा रहा है कि कहीं क्वाड जो है सिर्फ बातचीत करने का एक मंच ना बन करके रह जाए और इसी मुद्दे को लेकर के आपको यहाँ पर चर्चा करना है। तो यहाँ पर आपको दोनों तरह की बातें बतानी होंगी कि आखिर क्वाड का जो उद्देश्य है वो क्या है, किस तरीके से जो ऑक्स समझौता है वह क्वाड के उद्देश्यों को पूरा करने में उसकी सहायता कर सकता है, और यहाँ पर आपको यह भी समझाना होगा कि किस तरीके से जो ऑक्स है वह क्वाड के भविष्य को धूमिल भी कर सकता है, क्योंकि क्वाड के देशों के द्वारा अपना एजेंडा अभी तक तय नहीं किया गया है, सचिवालय को लेकर के कोई चर्चा नहीं किया गया है, क्वाड में अन्य देशों को शामिल करने के ऊपर कोई चर्चा नहीं किया गया है। तो इस तरह की बातें आप यहाँ पर लिख सकते हैं। आइए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर टू को। क्वेश्चन नंबर टू है, भारत को चक्रवाती तूफानों के परिणामों से निपटने के लिए एक सामाजिक सुरक्षा जाल बनाना चाहिए, इस कथन पर चर्चा करें। तो जैसा कि आपने देखा कि सितंबर के महीने में जब चक्रवात नहीं आते हैं उस समय भी जलवायु परिवर्तन के कारण भारत में चक्रवात आए हैं और भविष्य में भी ऐसे चक्रवात आते रहेंगे। आपने देखा कि 2019 के बाद से भारत में लगभग आठ चक्रवात आ चुके हैं और जिसके कारण भारत में जान और माल का काफी नुकसान हुआ है। और इसको देखते हुए भारत को इन परिणामों से निपटने के लिए एक सामाजिक सुरक्षा जाल बनाने की जरूरत है, उसको लेकर के यहाँ पर आपको चर्चा करना है। जब साइक्लोन आता है तो हम लोगों की मदद करते हैं, लेकिन यहाँ पर यह समझना होगा कि इस तरह के जो तूफान है वो भारत में आते रहेंगे और इसीलिए लोगों के जो नुकसान होते हैं उसकी भरपाई के लिए हमें सामाजिक सुरक्षा जाल बनाना ही होगा। आशा करता हूं कि आपको आज का ये समाचार विश्लेषण पसंद आया होगा। सारे टॉपिक्स बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। मेरे द्वारा कही गई बातों को सुनने के बाद आपको ये टॉपिक आसानी से समझ में आ जाएंगे। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप जरूर इसे लाइक करें, शेयर करें और दूसरों को भी सब्सक्राइब करने के लिए प्रेरित करें। तो मिलते हैं समाचार विश्लेषण के अगले अंक में, तब तक के लिए नमस्कार और धन्यवाद।